आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं माजिद अली। अडानी ग्रुप पर हिडनबर्ग तहकीकाती रिपोर्ट के मामले पर अपोजिशन पार्टियों के एहतजाज के सबब पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों की कार्रवाई दोपहर दो बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। जी ट्वेंटी की पायदार माली उमूर से मुतल्लिक वर्किंग ग्रुप की पहली मीटिंग आज गुवाहाटी में शुरू हो गई है। बीजेपी ने नागालैंड असम्बली इंतखाबात के लिए एनडीपीपी के साथ सीटों के बंटवारे का ऐलान किया है। इंतखाबात में वो बीस सीटों पर, जबकि उसकी इत्तेहादी एनडीपीपी चालीस हलकों में चुनाव लड़ेगी। बीजेपी ने मेघालय असम्बली इंतखाबात के लिए भी साठ उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी की है। और सह मुल्की टी ट्वेंटी सीरीज़ में आज शाम भारतीय ख़वातीन की टीम खिताबी मुकाबले में मेज़बान जनूबी अफ्रीका का मुकाबला करेगी। अब Khabrein तफसील से। अडानी ग्रुप पर हिडनबर्ग की रिपोर्ट और भारतीय शेयर बाज़ार और दूसरे मामलात पर इसके मुबैना असरात पर अपोजिशन पार्टियों के एहतजाज के बाद पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों की कार्रवाई दोपहर दो बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई। आज सुबह जब लोकसभा की कार्रवाई शुरू हुई तो कांग्रेस, टीएमसी, डीएमके और दीगर समेत अपोजिशन पार्टियों के मेंबरान ऐवान के वस्त में जमा हो गए और मामले की तहकीकात का मुतालबा करने लगे। लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला मेंबरान से बार बार अपनी सीटों पर वापस जाने और ऐवान के आदाब का ख्याल रखने की अपील करते रहे, लेकिन एहतजाज करने वाले मेंबरान ने उनकी बात नहीं मानी और ऐवान की कार्रवाई दो बजे तक मुलतवी कर दी गई। इसी तरह का मंजर राज्यसभा में देखने को मिला। एलआईसी, सरकारी बैंकों और इक़्तिसादी इदारों के ज़रिए बाज़ार में कदर कम हो रही कंपनियों में सरमायाकारी करने जैसे मामलात पर बहस कराने के लिए कई अपोजिशन मेंबरान ने ऐवान को मुलतवी करने के नोटिस दिए। चेयरमैन जगदीप धनखड़ ने इन नोटिसों की यह कहते हुए इजाज़त नहीं दी कि ये सही ऑर्डर में नहीं है। इससे मुश्तइल होकर कांग्रेस, टीएमसी, आप, डीएमके, समाजवादी पार्टी, बायां बाजू और दीगर अपोजिशन पार्टी मेंबरान ऐवान में शोर शराबा करने लगे। चेयरमैन ने मेंबरान से ऐवान में अमन बरकरार रखने को कहा, लेकिन शोर शराबा जारी रहने की वजह से ऐवान की कार्रवाई दोपहर दो बजे तक मुलतवी कर दी गई।
बड़े सनती इदारों, सरमायाकारों और आम लोगों ने 2023-24 के मरकज़ी बजट का खैर मकदम किया है और उसे तरक्की पसंदाना, दानिशमंदाना और मुस्तकबिल की तरफ ले जाने वाला करार दिया है। तिजारत और सनत के भारतीय ऐवानों की फेडरेशन फिक्की के सदर सुब्रकांत पांडा ने कहा है कि इस साल का बजट न सिर्फ अंदरून मुल्क लोगों के लिए अहमियत का हामिल है, बल्कि ये एक ऐसा कदम है जो भारत को दुनिया की तरक्की के सफ़र में अहम मकाम पर पहुँचाएगा। भारतीय सनतों की कन्फेडरेशन सीआईआई के सदर संजीव बजाज ने बजट को तरक्की की जानिब ले जाने वाला करार दिया। उन्होंने कहा कि अवामी अखराजात में तैंतीस फ़ीसद इजाफे से रोज़गार के मौक़े पैदा होंगे। एसोचैम के सदर सुमन सिन्हा ने कहा कि बजट में जो ऐलान किए गए हैं उनसे कारोबार करने में और ज़्यादा सहूलत हो जाएगी और एमएसएमई शोबे को भी मदद मिलेगी। कांग्रेस ने मरकज़ी बजट में टैक्स में कमी से मुतल्लिक ऐलान की तारीफ़ की है। पार्लियामेंट के बाहर मीडिया से बात करते हुए पार्टी के एमपी कार्ति चिदम्बरम ने कहा कि टैक्स में किसी भी कमी का खैर मकदम किया जाना चाहिए। पार्टी के एक और एमपी शशि थरूर ने कहा कि मरकज़ी बजट में कुछ बातें अच्छी हैं। उन्होंने कहा कि अलबत्ता इसमें मनरेगा, बेरोज़गारी और अफरात ज़र का कोई जिक्र नहीं है। अपनी तकरीर में मोहतरमा सीतारमन ने सरकारी एजेंसियों के सभी तरह के डिजिटल निज़ाम के लिए परमानेंट अकाउंट नंबर पैन को एक मुश्तरका पहचान के तौर पर इस्तेमाल करने की तजवीज़ पेश की। बंदरगाहों, जहाज़रानी, आबी गुजरगाहों और आयुष के मरकज़ी वज़ीर सर्बानंद सोनोवाल ने जी ट्वेंटी के रुकन ममालिक के नुमाइंदों से अपील की है कि वो पायदार तर्ज ज़िंदगी को अवामी तहरीक बनाने के लिए मिलकर काम करें। आज सुबह गुवाहाटी में जी ट्वेंटी की पायदार मालियाती वर्किंग ग्रुप से मुतल्लिक पहली मीटिंग का इफ्तिताह इजलास से खिताब करते हुए मरकज़ी वज़ीर ने कहा कि दुनिया को एक साफ़ सुथरे और आलूदगी से पाक मुआशरे के लिए काम करना चाहिए। उन्होंने बताया कि भारत ने अपने कौमी तरक्की के लिए पायदार तरीक़ाकार को अपनाया है और वो उसे फ़रोग़ दे रहा है। मीडिया से बात करते हुए जनाब सोनोवाल ने कहा कि भारत की जी ट्वेंटी की सदारत हमारे लिए एक फ़ख्र का लम्हा है, जिससे हम दुनिया को अपनी मालामाल विरासत की रूनुमाई कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि आबो हवा में तब्दीली ने इंसानी नस्ल के लिए मुश्किल सूरत हाल पैदा कर दी है और इस इजलास में यकीनी तौर पर रास्ते तलाश करने होंगे ताकि इस आलमी मसले को हल किया जा सके। उन्होंने कहा कि इस दो रोज़ा मीटिंग में हम कोशिश करेंगे कि माहौलियात से मुतल्लिक कार्रवाई के लिए ठोस मालिए की मुश्किलात की निशानदही करें और इस बात की भी कोशिश की जाएगी कि दुनिया के अवाम की फलाह बहबूद के लिए मसावी तरक्की हासिल की जाए।
राजस्थान के शहर जोधपुर में रोज़गार से मुतालिक जी ट्वेंटी वर्किंग ग्रुप की मीटिंग आज से शुरू हो रही है। उन्नीस मुल्कों, यूरोपीय यूनियन, नौ मेहमान ममालिक, नीज़ इलाकाई और बैनुल अक़वामी तंजीमों के अस्सी से ज़्यादा मंदूबीन तीन रोज़ा मीटिंग में हिस्सा लेने के लिए जोधपुर पहुँच गए हैं। मज़कूरा मीटिंग आज से पहर शुरू होगी। हमारे नामा निगार ने खबर दी है कि मंदूबीन के खैर मकदम के लिए खातिर ख्वाह इंतजाम किए गए हैं। ये खबरें आप आकाशवाणी से सुन रहे हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए आसाम के बारपेटा में आलमी अमन के लिए कृष्ण गुरु एक नाम अखंड कीर्तन में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म कृष्ण गुरु सेवाश्रम के अकीदतमंदों से खिताब भी करेंगे। परम गुरु कृष्ण गुरु ईश्वर ने उन्नीस सौ चौहत्तर में बारपेटा के नासातरा गाँव में कृष्णा गुरु सेवाश्रम कायम किया था। वो महावैष्णव मनोहार देवा के जानिशीनों में से हैं, जो अजीम वैष्णव संत श्रीमंता शंकर देवा के पैरोकार थे। बीजेपी ने नागालैंड में आइंदा असम्बली इंतखाबात National Democratic Progressive Party NDPP के साथ मिलकर लड़ने का ऐलान किया है। बीजेपी बीस सीटों पर, जबकि एनडीपीपी चालीस सीटों पर इंतखाबात लड़ेगी। पार्टी ने नागालैंड में आइंदा इंतखाबात के लिए उम्मीदवारों की फहरिस्त भी जारी की है। बीजेपी ने आज मेघालय में असम्बली इंतखाबात की खातिर भी उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी की है। पार्टी ने रियासत में सभी साठ सीटों पर अकेले चुनाव लड़ने का फैसला किया है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए पार्टी के तर्जुमान ऋतुराज सिन्हा ने कहा कि लोगों के जज्बात के पेश नज़र पहली मरतबा बीजेपी क़यादत ने मेघालय में सभी साठ सीटों पर इंतखाबात लड़ने का फैसला किया है। नागालैंड और मेघालय में असम्बली इंतखाबात के लिए वोटिंग वाहिद मरहले में सत्ताईस फरवरी को होगी। नताइज का ऐलान दो मार्च को किया जाएगा। उत्तराखंड में कुदरती आफात से मुतासरा अफराद के लिए पहले तैयार पनाहगाहों की तामीर का काम जारी है। इन पनाहगाहों की तामीर जोशीमठ के करीब ढाक गाँव में की जा रही है। शुरू में पंद्रह पनाहगाहें गाँव में तामीर की जाएंगी। इसके बाद वहाँ दो सौ पनाहगाहें तामीर की जाएंगी। बिजली और पानी की सप्लाई के सभी ज़रूरी इंतजाम कर लिए गए हैं। ख़वातीन क्रिकेट में आज जनूबी अफ्रीका में ईस्ट लंदन में तीन मुल्कों की सीरीज़ के फाइनल में भारत का मुकाबला जनूबी अफ्रीका से होगा। ये मैच भारतीय वक्त के मुताबिक शाम साढ़े छः बजे शुरू होगा। वेस्ट इंडीज़ इस टूर्नामेंट में हिस्सा लेने वाली तीसरी टीम है। इस सीरीज़ में भारतीय ख़वातीन ने जो चार मैच खेले हैं, उनमें से तीन में जीत हासिल की है, जबकि एक लीग मैच बारिश की वजह से रद्द हो गया था। ख़वातीन का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप इस महीने की दस तारीख से शुरू होने वाला है और भारतीय टीम की कोशिश ये होगी कि तीन मुल्क की सीरीज़ जीतकर अपनी तैयारियों को और मुस्तहकम बनाया जाए।
अमरीका ने सेमीकंडक्टर्स के शोबे में भारत में एक फैब्रिकेशन इको निज़ाम के फ़रोग की हिमायत की है। उसने मैच्योर टेक्नोलॉजी नोड्स और जदीद पैकेजिंग के लिए मुश्तरका प्रोजेक्ट लगाने के अलावा शराकत दारी की भी हौसला अफजाई की है। दोनों मुल्कों ने भारत के semiconductor mission, India electronic semiconductor association और अमरीका के सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री एसोसिएशन के दरमियान इश्तराक को बढ़ावा देने के लिए एक टास्क फोर्स बनाने से इत्तफाक किया है। और आखिर में ख़ास ख़ास खबरों की सुर्खियाँ एक बार फिर। अडानी ग्रुप पर हिंडनबर्ग तहकीकाती रिपोर्ट के मामले पर अपोजिशन पार्टियों के एहतजाज के सबब पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों की कार्रवाई दोपहर दो बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई। जी ट्वेंटी की पायदार माली उमूर से मुतल्लिक वर्किंग ग्रुप की पहली मीटिंग आज गुवाहाटी में शुरू हो गई है। बीजेपी ने मेघालय असम्बली इंतखाबात के लिए साठ उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी की है। और सह मुल्की टी ट्वेंटी सीरीज़ में आज शाम भारतीय ख़वातीन की टीम खिताबी मुकाबले में मेज़बान जनूबी अफ्रीका का मुकाबला करेगी। इसके साथ ही खबरों का ये बुलेटिन ख़त्म हुआ।